नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। साल 2025 में राहु और केतु गोचर करेंगे। कौन सी ऐसी राशियां हैं जिनकी किस्मत बदलने वाली है, यानी हर क्षेत्र में उन्हें सफलता मिलने वाली है, चाहे वो प्रमोशन हो, चाहे नौकरी हो, चाहे व्यवसाय हो, चाहे विवाह हो। चलिए जान लेते हैं। 2025 में राहु केतु का गोचर कई राशियों के लिए शुभ होने वाला है, खासकर मिथुन, मकर और धनु राशि के लिए। तो चलिए इन राशियों के बारे में बात करते हैं। 2025 शुरू होने में बस कुछ ही दिन रह गए हैं, या कह लीजिए एक महीना रह गया है। ग्रहों के लिहाज से साल 2025 काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा रहा है, क्योंकि नए साल में कई ग्रह राशि परिवर्तन करने वाले हैं। इन्हीं ग्रह में एक राहु और केतु भी हैं, जो हर 18 महीने में अपनी स्थिति बदलते हैं। साल 2025 में राहु और केतु की स्थिति की बात करें, राहु मीन राशि से निकलकर कुंभ राशि में जाएंगे, जबकि केतु कन्या से निकलकर सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। तो चलिए जान लेते हैं कि ये परिवर्तन किन राशियों के लिए कैसा रहने वाला है। मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों के लिए ये गोचर बहुत ही शुभ साबित होने वाला है। राहु आपके नवम भाव में स्थित होंगे और वहीं केतु तीसरे भाव में रहेंगे। ऐसे में नए साल में आपका भाग्योदय होगा, यानी नया साल आपके जीवन में खुशियां लेकर आएगा। लंबे समय से अटके हुए काम पूरे होंगे। करियर में भी अच्छा सुधार देखने को मिलेगा। नौकरी की तलाश जिन लोगों को थी वो तलाश खत्म होगी। जो नौकरी करते हैं उनका प्रमोशन होगा, सैलरी बढ़ेगी। आप कहीं तीर्थ यात्रा पे जा सकते हैं। परिवार के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। हो सकता है कि आपके घर में कोई नया वाहन भी आए। मकर राशि। मकर राशि के लोगों के लिए भी राहु और केतु का ये गोचर लाभकारी होने वाला है। राहु आपके तीसरे भाव में और केतु अष्टम भाव में रहेंगे। नया साल मकर राशि वाले जातकों के लिए खुशियां लेकर आने वाला है। इस परिवर्तन से आपको ऐसे ऐसे लाभ होंगे जो आपने सोचा भी नहीं था। आपका मानसिक लेवल, शारीरिक स्वास्थ्य सब अच्छा रहेगा, क्योंकि आप मेंटली बहुत टॉर्चर रहे हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं तीसरी राशि यानी धनु राशि। धनु राशि के जातकों के लिए भी ये गोचर बहुत फायदेमंद साबित होने वाला है। वहीं तीसरे भाव में आपका राहु प्रवेश करने वाला और केतु नवम भाव में रहेंगे। इसके कारण आपको भाग्य का पूरा साथ मिलने वाला है। इस दौरान आप किसी भी क्षेत्र में सफलता हासिल कर सकते हैं, यानी आप जो असफल होते हुए आ रहे थे तो समझ जाइए कि वो समय आ गया है कि अब आप सफलता आपके कदम चूमेगी। दाम्पत्य जीवन में जो भी भूचाल चल रहा था वो अब समाप्त होगा, यानी आपके जीवन में एक अच्छा समय आने वाला है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई, वीडियो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे। जय श्री श्याम, जय माता दी।